रादे रादे सब्स्ट्राइक दीजिए फुनीता कुगर चानल को बेल आइक अंद भाईए काना जी की वीडियो की नूटिफिकेशन भाईए रादे रादे इस नितर नेटिंग में आपका बहुत स्वागते देखिए हमने चोली बनाई थी चाहर नंबर कानाजी के लिए जो की पांच को भी आजेगी मैं पहले भी कह रही हूं क्योंकि उनके फिच्श थी आगर आप इसके नीचे कोई घ्रत कर यावीड्रीस नहीं प्नाते हैं तो ये पांच नंबर कानाजी को भी आजेगी अगर जैसे कोई पदला मलमल कोटन का ड्रेस आप पनाकर इसको पनाएंगे तो असी तरह से चार और पांच को हमने बनायी थी पांच घड़ती पनाओंगी तो हमने बनाए ती 0051 को थोड़ा थे उनाओंको भी भी थी जा जाएगी तो इसलिए हमने यह आप मलब कि इस आप से चार पांच है अब आप देखे अगर हम इसे फ्रेंट ओपन बनाते हैं पूरा तो यह मैंने यहां से सिर्फ आपको सिकाने के लिए यहां पर बनाने के लिए यहां से वाइट आउटलाइन कर देती नहीं तो आपको नीचे से करनी होगी जब आप पूरी ड्रेस क्योंकि वीडियो लंबी हो जाते हैं इसलिए हम आधे-आधी बनाते हैं तो अब मैं यहीं से बनाओंगी इसको पुरा ओपन ही बना रही हूं बाद में हम यहां से थोड़ा सा इसका इतना ही रखेंगे ठीक है ना डोरी बांद के नीचे से पुरा गिरीन गिरीन रहेगा तो चलिए बना लेते हैं इस तरीके से हमने एक चेन, दो चेन और तीन चेन और हर चेन में से हमने दो दो बार डबल क्रोशिया करना है यह देखिए एक अगले चेन में चले गए एक और यह दो जो तीन चेन बनाई थी इसको हमने गिना इसलिए हम उसको इस तरह के से हर चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया बनाकर इसको पूरा कर लेंगे तो यह देखिए हमने दो दो बार डबल क्रोशिया ले लिए यहां पर आगए हम किनारे पे यहां से हम फिर से तीन चेन लेंगे और हर चेन में से एक एक बार हम डबल क्रोशिया लेंगे कहीं भी कोई stitch double नहीं करेंगे ठीक है ना एक बार लिया अगली chain में चले गए इस तरीके से एक एक बार ही लेना हमने कोई भी आप dress बना रहे हो किसी भी number की गेरा इसी तरीके से बनेगा जैसे मैं इसमें बना रही हूँ तो हम इस तरीके से second row को भी पूरा कर लेंगे तो देखिए दो row बना लिए एक में double किया और एक में single single इस तरीके से यह हमारी यह देखिए dress इतनी बन गई अब हम white color यहां से लगाएंगे बिल्कुल easy dress है same इसी तरीके से हम बनाएंगे नीचे की तरफ भी लेकिन यह color था इसमें हमने ऐसे किया था लेकिन जैसे हमने इसमें किया था ना बाजू में ऐसे हम नीचे बनाएंगे और यह बहुत लंबी dress नीए इसके साथ की हम पजामी बनाने वाले इसलिए हम यह dress जो है ऐसे ही बनाएंगे सिंपल है बहुत ही प्यारी लगेगी देखो बड़े-बड़े गेरे की हमेशा कानजी पहनते हैं चेंज भी होना चाहिए और प्रॉपर ड्रेस होने चाहिए निकि उनको अच्छी से जैसे हम लोग पहनते हैं कपड़े वैसी होने फैंसी ड्रेस में बनाती हूं गर्मियों मे लेंगा जुनरी ऐसे कानजी का हो जाता है जैसे फ्रोग हो जाता है पगड़ी हो जाती है और नीचे पजामी या धोती हो जाती है ठीक है न तो हम इसे तीन पीश में बनाएंगे तो यह हम क्या करना है हमने हाप डबल करोशे से हर एक उसमें एक एक बार स्टिच ले लेंगे थोड़ा सा सिंगल करोशे भी ले सकते हैं छोटी ड्रेस तो आप सिंगल करोशे लेंगे इन धागों को ऐसे दबाते रहेंगे ठीक है ना इस तरीके से बाजू में हमने सिंगल कर लायन्थ लंबी हो जाएगी मुझे लायन्थ लंबी नहीं करने क्योंकि मुझे इसके नीचे पजामी बनानी है तो हम हाँ डबल कुरोशे के एक लाइन बना लेंगे और सेम यह बना के त्यार करेंगे तो यह देखिए हमने इस तरीके से एक एक बार ले लिए और यहां से हम जैसे हमने बाजियू में अगर आपने वीडियो नहीं देखिए हो तो मैं डिस्क्रेप्शन पर लिंक डाल दूँगी वहां से आप देख सकते हो फर्स पार्ट होगा मेरा ही सेकिंड है जैसे कि हैं पर हम इस तरीके से देखिए कर रहे हैं वही चार बार ऐसे चेन बनाते हैं एक दो तीन चार और अगली चेन में इस तरीके से आप तो चाहिए स्लिप स्टिच ऐसे ले लिजिए गा और फिर चार चेन बना लिजिए गा ठी सिंगल बनाना तो आप सिंगल भी बना सकते हैं देखें ऐसे आपको बार बार रिपीट करना है बस लेस बन के त्यार हो जाएगी जैसी हमने बाजू में बनाए ये कोलर में बनाए है उसी तरीके से बना रहे चार चेंड अगली चेंड में गए और ये सिलिपी स्टिच ठीक ह इस तरीके से बना लेते हैं तो देखिए हमने इस तरीके से लेस बना की त्यार कर दिया और ये हम ऐसे पहिनाएंगी कानल जी को क्योंकि हमारे इस तरीके से गौल कॉलर है तो यहां पर आप ऐसे प्रेस बटन तो लगाई लेजीगा जिसे अच्छी से टाइट हुजे एक पर एक कैसे आजेगा या आप यहां पर डोरी भी लगा सकते ने इसी तरीके से आपको खुली पहनानी है यह देखे इस तरीके से आएगी हमारी ड्रेस ठीक ना क्योंकि इसे हमने टॉप की तरह बनाया थोड़ा सा जादा बढ़ा नहीं बनाया यह दाइमीटर जो है यह हमारा देखें पांच है जबकि आठ होता है चार नंबर काना जी का जिसे हम ड्रेस बनाते हैं तो यह हमने ज्यादा गेरा नहीं बनाए सिर्फ काना जी को ऐसे रिका काना जी और बस नीचे हम पजामी बनाएंगे तो यह आप और भी छोटा भी इतना भी बना सकते हूं तो यह हमने चोली को लंबा इस लिए नहीं किया था क्योंकि हमें यह सोड़ा बनाना था तो यह देखिए हमारा कुल इस तरह किसे बनके त्यार हुआ है कितना प्यारा सा भी लग रहा देखिए तो चलिए इसके साथ की पजामी भी बना लेते हैं पजामी बनाने के लिए हमने यहां पर जब भी हमारी हैं स्टिच है उनको नोट रखना कि इससे हमारी 26 ती तो 26 से हमारा जो बनेगा तो हमारे जो चार नमर का आना जी का दो इंच का या पोने दो इंच के ही पजामी बनते हैं लंबी नहीं बनती है उसमें हमारा उपर से आसनी भी बनेगा तो यह हम टोटल जो है तीन इंच के करीब बना लेगे या निकि देड़ इंच का आसन और देड़ इंच नीचे बस इतना ही बनाएंगे ठीक है ना तो हम इस तरीके से चाहिए ताप सिलाई वैली भी बना सकते मैंने पहले बनाई यह सिंपल सी है ऐसे हम 26 चीन बना लेंगे वगए यह सिंपल सी है Smoke इस लाहए करके बनाएंगे तो ener बीगनर भी इस को बना लेंगे ठीकश है ना तुम 26 चैन बना लेते हैं तो देखिए मैं 26 चेन बना ली में 12 टेप से आपको नाप के दिखाती है यह देखिए चार इंच से सवा चार इंच के करीब ही है तो यह हमारी ठीक है इस तरीके से यह देगी ऐसे बनेगी तो इसमें आपको अगर आपको डॉरी डाली है आप डॉरी डाल सकते हो कमर पे जो है बहुत अच्छ अगर ऐसी कोई दिक्कत है तो आपका हाथ बहुत लूज है तो आप जो है क्रोशिया थोड़ा सा पत्र ले ले लिजिए अगर आपका हाथ टाइट मोटर ले लिजिए ठीक है ना तो चलिए 26 हो गई अब हमें ऐसे लेना ही देखिए अगर आपको सिलाई नहीं करना तो ऐस से लेना है और इसे हम आपस में जोड देंगे देखिए चेन ना इसको ऐसे से करते हो जाना नहीं तो यह पलड़ जाएगी फिर यहां करके ऐसे घुमाना है और लाश्ट वाले चेन में से आपको देखिए इसलिप स्टिच ले लें इसलिए तो तरीका ही होता है नहीं तो हाब सीधी सी बनाएए, सिलाइक कीजिएगा, हो भी कोई दिकत नहीं, तो यह ऐसे पहनाने में एजी रहेगी, और हम फिर बाद में आसन को अलग लग करके गोलाई में बनाते हैं, तो यह चीज किसी किसी को दिकत हो जाती है, बनाने जिनको आते हों को ले तो कोई दिक्कत नहीं हो अभी सही मेरी बात को समझ गई होंगे बना भी लेंगे तो चलिए 26 स्टिच है यहां पर हम दो और ले लेंगे 27-27 क्योंकि गिंती में 26 ही रहेगी जैसे मैंने चोली में बताया था अब यहां पर हम हाप डबल क्रोशे लेंगे यह देखे ऐसे तो 26 स्टिच में से हम इसे भी हाप डबल क्रोशे से ही बना रहे है जैसे कि मैंने पहले का काना जी को ठंडे नहीं लगने चाहिए है आप इसे सिंगल क्रोशे से भी बना सकते हैं उसे भी बहुत अच्छी देखें कितना इंच बनता है तीन रोह फिकर ना तो देखिए तीन रों बना लिए हमने एक दो ती और इसको नापते ह्टे लए कि देखी एक इंच के करीब बना आँ अगर ही हम डबल क्रोशे से बनाते तो हमा रहा को सकता है दो ही रो में बन जाता लेकिन हम यह रबल क्र मिल्ब पजामी हमारी बनेगी और हमारी समय यह बनेगी तो ए सबहले संट्र कर और प्रक्रेद स्ट्रार भी बस वही बढ़ाऊंगी तो यह देखे हम किनारे पे आ गए हैं एक किनारे पर आकर हम ऐसे एक चैने लेंगे और यह फ spraw में इस तरीके से हब्ड़े प्रोशियल ये एक बार फिर गुमाईंगा फिर सेंड उसी में हम एक बार और ले लेंगे, दो स्टिच हो गई, एक बढ़ गए हैं यहाँ पर और यह 26 थी हमारी, तो एक बना चुकिए हम बारा बनाते हैं, बारा में हम फिर से इसी तरीके से बढ़ाएंगे, तो देखिए ऐसे, दो हो गई, एक पर डबल किया ना, तो दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, और यह 12, टोटल यहां से, इसको जो हमने डबल लिए, इसको भी गिना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरीवी, तेरीवी हमारी जो बनेगी, उस पर हम एक में से दो बार निकालेंगे, 26 है न, हमारी तोहाधे में हमने इस तरीके से दो निकाल लेनी है, दो स्टिच निकाल ली, यह भी हमारी यहां से गिनेगे, तो यह भी हमारी तेरीवी है, है न, तो बीच में दो जो गी हाफ, इधर दो लेंगे, उसके साथ वाले में भी हम दो ही ले लेंगे, तो हमारी टो लोटल 26 पहले से थी लाश्ट में हम बढ़ाएंगे तो थोड़ा सा हीप्स वे हम थोड़ा सा बढ़ा रहें वैसे एक बार भी हम बढ़ा लेंगे जब भी अच्छी फीटिंग आजेगी क्योंकि खुरोश्य तो थोड़ा अपना जगा ले लेता है तो ऐसे करके हम लाश्ट म हमारी बढ़ जाएगे लेकिन एक बार हम चोड़ाई देख लेते हैं क्योंकि क्योंकि क्रोश्य ज्यादा हमारा अगर खुलता है तो हम एक और यह लाश्ट में भी हमने दो तो टोटल हमने चार स्टिच बढ़ा लिया एक बार हम इस तरीके से देखी होगी ना थोड़ी सी गुलाई इसको देख लेते हैं यह देखें काफी आ रही है हमारी तो अब हम नहीं बढ़ाते ठीक है क्योंकि बहुत ज्यादा फिर फिटिंग नहीं आएगी अच्छा नहीं लगेगा ना तो ही इसे वापस होजेंगी पजामी भी हमारी चार और पांच को अराम से है तो थोड़ा सी खुलतीप थोड़ा जबा चाइट नई नहीं मुन थो फुड़ा सा खिचती विए तो एक रह बना लेते हैं हमें ऐसी पांच रहो जेंगर तो घिकवबना लिए मैं एक दो टीन चार पांच और ये कह मरी कि यह देख देए ड gobierno के और कि टोटार हमारी स् तो मैं एक पैर बनाती हूं यह देखिए एक हमने चेन ली कर फ़र्स्ट चेन में से हम इस रो में 15 ले लिए लिए एक, दो ऐसे करकि हाँ तक सेंटर तक 15 ले ले लेते हैं तुझ देखिए हमने आदा ले लिया ठीक है न Ben 12 हमारी इसे बाद मिनाएंगे तो हीज पी एक चैन्म लेके वापस हो जाएंगे यह देखिए इस तरीके से ठीक हे ना अजेद फर्स्ट चैन्म फिर समें ले रही हो यह रो भी हम इसी तरीके से बना लेंगे इसमें भी हम कोई स्टिच घटाएंगे नहीं क्योंकि हम थोड़ा सा इसको पजामी की तरह नहीं बना रहे हैं जैसे हमने ड्रेस खुला-खुला बनाया ऐसे हम इसको भी थोड़ा सा लूज पजामी में बनाएंगे एकतम फीटिंग में नहीं बनाएंगे तो देखिए हम ने दो रो इससी तरह के से बना लेक, जितनी पांच रो हैं पांच रो कि हमने निचे मनाने हैं फिर यहां से एक chain लेके वापस हो जाएंगी अब हम यहां पर stitch घटाएंगी तो आप कुछ जरूरी नहीं आप किनारे पर घटाएं यहां पर किनारे पर घटाएं जैसे हमने किनारे पर आप कहीं से भी बीच में से भी stitch घटा सकते हैं तो हम उससे थोड़ा यह की beginner को दिक्कत होगी एक हुआ दो तीन और चार इसे मैंने चार बना लिया है तो यहां पर मैं घटा देती हूं ऐसे घूमाया घटाने कईसे एकवार ऐसे लेना है उसको उतारना ने फिर ऐसे लिया फिर अगली chain में से एक बार ऐसे लेना है उसको भी निए उतारना इंस सब को एक साथ ऐ से कर देना है तो बस एक स्टिश हमारी कम हो जाएगी तो यह हमने सेंटर में ही इस तरह से कर दिये ठीक ना ऐसे हो जाएगी तो हमने एक यहां बढ़ाई थी एक यहां बढ़ाई थी दो ही बढ़ाई थी टोटल हमारे चार ही बढ़ी थी इक हमने अभी बढ़ा स्वरी कर दिया अब हाद चेन में से एक-ऐक बार ले लेंगे जैसे यहां से चार फिर से चार ले ले लेंगे एग दो तीन और ये चार तो ये तो हम फिर से ऐसे करेंगे ऐसे लिए उतारेंगे नहीं फिर ऐसे घुमाया फिर ऐसे लिए फिर सब को एक खटा तो दो स्टीच हमारी एक यहां एक घट गई और फिर हम आगे का बना लेंगे और ये लास्ट में तो यह हमारी 13 ही हो गई क्योंकि दो घट गई है थोड़ा सा अब यह देखिए एक दो तीन जो हो गई है हमारी फिर यहां पर वापस हो जाएंगे तो यह देखिए इस तरीके से अभी भी पजामी की तरह आएगा तो सुन्दर लगता है थोड़ा सा तो हम इसमें दो और स्टिच यानि कि हमारी टोटल 11 रहा जाएगी बस 11 से जएधा हम नहीं गटाएंगे क्योंकि हमने पजामी नहीं बनानी है तो इस तरीके से आप इस रो को तो ऐसी उतार देंगे हैं यहां पर हम गटाएंगे नहीं ठीक है ना या मारी चोथी रो है पांच वी रो में हम घटाएंगे बस दो बार ठीक है तर देंगी चार रो हो गई अब पांच मी में हम घटादेंगे तो वही जैसे मैंने बताय है यहां पर हमने उस बीच में हमने घटानी है इसे तीन स्टिच ले ली मैंने जैसे तो चोथी फिर एक बर बनाया है, ऐसे लिए फिर ऐसे हա एक कम होगी। ऐसे मोच के थीन एक घटा लेंगे एक दो और एक ती फिर यहां पर दो स्टिच एक सद घटा देंगे ऐसे लिया नहीं उतारा फिर ऐसे लिया फिर इस सारे को घटा फिर लास्ट में इस तरह के सिर्फ बना लेंगे और यहां पर हम धागे को कट कर देंगे पांच रो हमारी हो गई है अब हम लगाएंगे और ऐसी हमारी दूसरा पैर का भी बनेगा ठीक है ना तो यहां से हम कट कर लेते हैं और सेम जैसे बाजू बनाएंगे जैसे यह बनाएंगे और ठीक इसी तरहीं चेंड लेकर हर उसमें स्लिप स्टिच लेते हुई यह चीज हम यहां पर बना लेगे यह देखे हमने इस तरीके से पजामी बना लिया जैसे यह एक पैर बनाया था वैसे हमने दूसरा बनाया और इसको हमने क्या करना इस तरीके से ऐसे करके और इसको ऐसे दोनों हो गए ना यहां से सिलते वे यह देखे यहां से सिलाई करते वे आसन तक लाना है और इन दोनों अलग-अलग इस तरह के से सिल ना एं उल्टे साइड इसे आप bendee vors लीजिए। बिजुट इस पेवले एससे सिल लेजिए ठीक है ना मिन्म यह से सिल ना इससे सिल के फिर एंसे सिल नहीं करिणे फ्रवाइज ही। उपर हम डोरी डालेंगे और यह पजामी इस तरह के से बनके त्यार हो जएगी और यह हमने कैप की त्यारी भी कर लिए क्योंकि आपको स्टिच पता ही यह यह डबल कुरोशिया नहीं है हाफ डबल कुरोशिया है तो इसकी हमने एक, दो, तीन, चार रो बना की तियार करिए टोटल इसकी लेंथ देखें फूल यहाँ पर तो यह देखें डेड़ इंच के करीब है फिर रिल को मिला के वैसे यह एक सवा इंच के करीब है तो चार रो हमने हाप डबल करोशी की बनाई है और सेम यह लेस बनाई है जो की हमने फ्रोक में भी बनाई है और यह स्टिच मेरी 20 है ठीक है ना? 20 स्टिच पर मैंने बनाई है जैसे 20 चेन बनाने पर एक एस्टर ली जाती है 21 तो फिर हाप डबल करोशी बीस बार तो ऐसे मैंने बनाया है और इस तरीके से फिरिल तो ऐसे खुली-खुली आए कि थोड़ी से नीचे और यह हमने काना जी की सर के इस तरीके से गोलाई ली लिया तो देखिए मैं आपको एक चीज और बताती हूँ जो पीतल वाले काना जी है उनके साइज में और अस्ट धातु वाले साइज में दोनों में फरक होता है अस्ट धातु वाले जो काना जी है वो थोड़े मोटे होते हैं और पीतल वाले थोड़े से पतले होते हैं तो हम दोनों के साफ़ से ड्रेस बनाते है इसलिए हम कहा देते हैं चार और पाँच नमबर को काना जी को आजएगी ठीकिए ना तो अब हमने इसको कैप को इस तरीके से सिले ना, यहां से साइड से और यह मैंने बताई दिया अब तो पहले मैं, यहां से साइड से सिल का रहिए, यह सिल के आती हूँ जैसे स्वेटर सिलते हैं वैसे ही, ठीक है न? यह देखिए, पजामी त्यार है उप़र से हमने डोरी डाल दिया है किनारे पे इस तरीके से देखिए और ये हमारी इस तरीके से सलाई होगी है ये हमारा नीचे लेज एसे आएगी अगर आपको पजामी लंबी नहीं रखनी तो आप इस तरीके से फॉल्ड भी कर सकते हो ठीक है नopar की तरख ऐसे अपने काना जिकाई देखिए यह उल्टी साइड है तो हम उल्टी साइड से ऐसे इसको रखेंगे चीक है और यहां से सिलना शुरू करेंगे लेज से यह उपर से ग्रीन कलर का धागा यह हमारा यहां से सिलना शुरू करेंगे इस धागे को भी उपर रख लेंगे और उपर तक इसी तरीके से हमने सिल लेना इसको दबा लेना ये देखे भार निकल गया दबाते हैं इसको उपर तक हमने ऐसे सिल लेना है तो ये कैप अपने हिसाब से आप छोटी बड़ी कर सकते हैं ज्यादा उची नी बनानी है तो ये देखे इसी तरीके से भी सिल सकते हैं वह फैशन में हैं और उपर से आपने ऐसे कच्छा करना है बस किनारे पर जो चेन है न आपने ठीक है ऐसे करते हैं गोलाई में देखे एक बार इधर एक बार जैसे कच्छा करते हैं छोटा छोटा हर चेन में से उपर स्टेश इतनी भी है ये निकाल लिया और यहां आगे हम किनारे पे इधर से भी ऐसे अब इस दागे को पकड़ कर आप ऐसे खीच देंगे बस बन गया कैप उपर पम-पम लगाना तो वाइट कलर का पम-पम लगा सकते हो ठीक है नहीं यहां से इसको हम ऐसे खीच कट कर देंगे धागे को और यह देखें पलट जी हमने तो कितने प्यारी सी चार नमबर काना जी की यह 5 नमबर काना जी को भी आ जाएगी क्योंकि खीचाव होता है इसमें ठीक है ना तो यह हमारी कैप बन गई यह हमारी पजामी बन गई और यहां पर आप चाहिए तो मैंने जैसे बताए प्रेस तंडोरिया कुछ भी लगाकर इस तरह आप ऐसे भी पहना सकते आगे से भी ठीक है ना ऐसे भी पहना सकते लेकिन हमने इस तरह के से पहना नहीं है ठीक है ना तो यह हमारा सैट बनके त्यार हो गया संदर साब मुझे उमीद है आपको पसंद आया होगा और मैं फिर से एक बा बनाते हैं तो आप पांच और छे को बनाते हैं तो यह भी जाएगी नंबर को भी आ जाएगी फिटिंग में आएगी जैसे मैंने बताया नीचे ड्रेस बनाकर पहनाने में थोड़ी दिक्कत होती है तो आप इसको डबल को रोशी से बनाएगे तो मुझे उमीद आपको पस पसंद आये पसंद आये तो प्लीज जैसे हमेशा कहते हूं वीडियो को लाइक कीजेगा कमेंट कीजेगा राधे राधे लिखेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद राधे राधे